Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी MECHANISM OF REGENERATION IN AMPHIBIA। ये जो टॉपिक है एग्जाम में आपका लॉन्ग में पूछा जाता है और इसमें और एक टॉपिक पढ़ा जाता है, एग्जाम में आता है वुल्फेलियन, वुल्फियन रीजनरेशन। ये जो टॉपिक है वो आपका शॉर्ट नोट में पूछा जाता है और ये मैं आप वो जो वुल्फियन जो रीजनरेशन है वो मैं अलग से आपको वीडियो दे दूँगी। क्या होता है MECHANISM OF REGENERATION IN AMPHIBIA, मतलब एम्फीबिया में रीजनरेशन का प्रोसेस कैसे होता है। Among vertebrates, the regenerative capacity is most astonishing in the urodele amphibians like newt and salamanders. बोला जा रहा है वर्टिब्रेट्स में जो होता है रीजनरेशन का जो क्षमता जो होता है वो न्यूटस और सलामेंडर जैसे यूरोडेल वाले वर्टिब्रेट्स में बहुत ज़्यादा मतलब बहुत अधिक होता है। The limbs, tail, gills and even jaw of these animals regenerate in a remarkable manner both in the larval and adult stage. ये जो इन जानवर, इन जानवरों के अंग जो है जैसे कि टेल हो गया, उसके बाद गिल्स हो गए, फिर यहाँ तक कि यहाँ जबड़े, लार्वा और एडल्ट दोनों स्टेज में एक तरह से रिजनरेटिव होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से ये रिजनरेटिव होता है। The regeneration of limb has been extensively studied. Needham recognized six morphological event in the process of regeneration. ये जो रीजनरेशन जो है ये बहुत बड़े पैमाने पर इसका अध्ययन किया गया है। इसका नीधम 1952 में इन्होंने पुनर्जन्म को जैसे कि मतलब रीजनरेशन को छः प्रोसेस में बांटा है। दे आर उन wound closure, demolition and defence, dedifferentiation, blastema formation, growth and last de differentiation. इस फिगर को आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है कि जो छः स्टेज जो होता है वो कैसे होता है, उसके बाद एक्सप्लेन करके आपको लिखना है। पहला है wound closure. The first event in regeneration in the wound closure. जो रीजनरेशन का पहला घटना जो है ये होता है घाव को बंद करना। वाउंड क्लोजर मतलब घाव को बंद करना। When there is a wound there is a bleeding. जहाँ पे घाव होगा वहाँ पे ब्लीडिंग होता है, रक्त बहता है। The blood clots within thirty minutes on the surface of the wound. और जिस जगह पे जो घाव होता है उसका ब्लड का रुकना बंद होता है तीस मिनट के अंदर, मतलब तीस मिनट का टाइम लग जाता है ब्लड रुकने में। It prevent the further loss of blood and the direct exposure of the wound to the external environment. ये क्या करता है, ये खून जो है, ये ब्लड जो है और अधिक हानि को रोकता है। जैसे क्या होता है इसमें कि इसमें घाव का जो मतलब बाहर का जो इन्वायरमेंट है उस पर सीधा इफेक्ट डालता है।
Then the epidermal sorry it prevent the further loss of blood and the direct exposure of the wound to the external environment. ये डायरेक्ट प्रभाव डालता है घाव पर एनवायरनमेंट की वजह से। Then the epidermal cells migrate from all the side toward the centre of the wound. Thus the wound is completely covered with epidermis. This event occur within a day. ये क्या होता है, जब इसमें क्या होगा, एपिडर्मल सेल्स जो होता है सभी तरफ से, सब तरफ से वाउंड के सेंटर पर मतलब आ जाता है, स्थानांतरित हो जाता है और इस तरह से घाव जो है पूरा तरह से एपिडर्मिस से ढक जाता है। ये जो घटना है, ये जो प्रोसेस है, एक दिन के भीतर ये हो जाता है। उसके बाद है demolition and defence. The next event in the release of toxic substance by the injured tissue. इसके बाद अगला चरण में क्या होता है, जो मतलब टॉक्स, जो इंजर्ड टिश्यू से जो टॉक्सिक सब्सटेंस जो होता है उसको बाहर निकालने का होता है। The damage tissue and debris are removed by autolysis और फेगोसाइटोसिस। जो डैमेज टिश्यू जो होते हैं, डिब्रिस जो होते हैं, उनको रिमूव किया जाता है ऑटोलाइसिस और फेगोसाइटोसिस के द्वारा। This is favoured by the increase dilation of blood vessels. इसमें क्या, ये जो ब्लड वेसल्स का जो बढ़ा हुआ डिलेशन जो होता है उसकी वजह से ये पॉसिबल हो पाता है। उसके बाद है de differentiation. De differentiation refers to the reversion of difference differentiated cell to totipotent cell. De differentiation का मतलब होता है क्या बोलते हैं, डिफ्रेंसिएशन सेल का रिवर्सन होना टोटीपोटेंट सेल्स में। The cell from adjacent epidermis, muscles, nerves, cartilage, connective tissue etc undergo de differentiation. इसमें क्या होगा, जो सेल्स होंगे एडजेसेंट एपिडर्मिस से, फिर muscles, nerve, cartilage, connective tissue, ये सब डी डिफ्रेंसिएशन की तरफ चला जाता है। De differentiation provide totipotent और embryonic cells for the regenerative process. De differentiation जो है प्रोवाइड करता है टोटी टोटीपोटेंट या फिर एम्ब्रायनिक सेल्स को रीजनरेटिव प्रोसेस के लिए। When sufficient number of totipotent cells are produced, dedifferentiation stop. जब होता है ना कि एक होता है ना सफिशियंट मात्रा में मिल जाता है टोटीपोटेंट सेल्स, तब अपने आप वो डी डिफ्रेंसिएशन बंद हो जाता है। उसके बाद है blastema formation. The next event in regeneration is the formation of blastema और रीजनरेशन बड। उसके बाद के स्टेज है रीजनरेशन, उसमें क्या होगा, फोर्थ स्टेज में ब्लास्टेमा का निर्माण होगा। De different dedifferentiated totipotent cell begin to accumulate beneath on the epidermis on the surface of the wound. क्या करेगा, डी डिफ्रेंसिएशन जो है पर टोटीपोटेंट सेल्स जो होता है वो शुरुआत करता है बीनीथ एपिडर्मिस का जो बीनीथ होता है उसको एक्यूमुलेट करने पे वाउंड के सरफेस पर। यहाँ पे मेनली ये काम होता है ना कि जो वाउंड जो होता है, जो घाव के जो सरफेस पर, मतलब घाव जो होता है उसके सरफेस पर एपिडर्मिस के नीचे जो है डिफ्रेंसिएशन टोटीपोटेंट सेल्स जो है वो जमा होने लगता है।
As more and more cell aggregate below the epidermis, the epidermis is pushed out and a conical projection appear. क्या होता है कि जैसे जैसे मतलब जैसे जैसे मतलब अधिक से अधिक जो सेल्स एपिडर्मिस के नीचे जो एकत्र होता है, जो जमा होता है, फिर क्या एपिडर्मिस जो है बाहर की ओर धकेल दिया जाता है और एक तरह का कोनिकल शेप मतलब कोनिकल प्रोजेक्शन जैसा वो दिखाई देता है। This is called blastema और रीजनरेशन बड, जिसको ब्लास्टेमा कहा जाता है या फिर रीजनरेशन बड कहा जाता है। It is formed of an outer cap like epidermis and the central core of dedifferentiated cell. ये जो है ये बाहर की तरफ मतलब ये, ये बनता कहाँ है तो आउटर कैप की तरह बनता है लाइक एपिडर्मिस या फिर सेंट्रल कोर बनता है डिफ्रेंशिएटेड सेल्स का। इस फिगर को आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं कि डेवलपमेंट ऑफ ब्लास्टेमा, ब्लास्टेमा का डेवलपमेंट होता कैसा है, जैसे वाउंड फिर उस जगह पे ब्लास्टेमा का फॉर्मेशन बनता है। Growth. The blastema then grow and increases in size. The growth is caused by the mitotic division of the differentiated cells. Blastema जो है फिर ग्रो करता है और उसका साइज में उसका बढ़ता है और ग्रोथ जो होता है ये माइटोटिक डिवीजन के कारण होता है डिफ्रेंशिएटेड सेल्स का। उसके बाद है differentiation, last stage, this is the last event in regeneration, ये सबसे आखिर का रीजनरेशन का इवेंट है। The blastema differentiate to replace the lost part. Blastema जो है डिफ्रेंशिएट होता है लॉस्ट पार्ट को रिप्लेस करने के लिए। The blastema of the forearm differentiate into muscles, bone, skin, digit it is. जो ब्लास्टेमा जो होता है फोर आर्म का वो डिफ्रेंशिएट होता है मसल्स में या फिर बोन्स में, स्किन में, डिजिट में और भी जो मतलब वो वाउंड बनता है। The blastema differentiate exactly like a limb bud in the embryo. Blastema जो है डिफ्रेंशिएट होता है एग्जैक्टली जैसे एम्ब्रायो को लिम्ब लिम्ब बड में होता है उसी तरह वो डिफ्रेंशिएट हो जाता है। इस फिगर को आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है। नीचे लिख दीजिएगा रीजनरेशन इन फ्रॉग्स लिम्ब।